एक गलास में पानी लेकर उसमें कलर पेसिंट डालने से कुछ नहीं होता है लेकिन उसी पेंसिल को गर्म करके पानी में घोलने से कुछ ऐसा मैजिक देखने को मिलता है लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है चलिए देखते हैं सबसे पहले आपको एक पेंसिल और एक रीफिल का टुकरा लेना है फिर आपको एक पेपर लेना है और कलर पैकेट से थोड़ा सा कलर पेपर को उपर निकाल लेना है फिर आपको रीफिल का टुकरा लेना है और उसके एक साइड में कलर को कुछ इस परकार से भर देना है फिर गोंद लेना है और उसको पेंसिल को उपर अच्छे तरीके से लगा देना है और कलर वाले हिसे को नीचे कड़कर रीफिल को पेंसिल को उपर कुछ इस परकार से चिपका देना है फिर एक डलास पानी लेना है और एक मुमति को जला लेना है और पेंसिल को कुछ इस परकार से गोलना है और दिखाना है कि कुछ नहीं हो रहा है और फिर मुमतिक उपर पेंसिल को अच्छे तरीके से गर्म करना है और फिर उसको पानी का अंदर अच्छे तरीके से घोलना है ताकि कलर पानी का अंदर अच्छी तरीके से घुल जाए अरे ये क्या हो रहा है ये तो प्रोड चैनल को सब्सक्राइब प्रोए से और मददार वीडियो देखने के लिए